हेलो दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और मैं ये कामना करती हूँ कि भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा आपके ऊपर सदैव बरसती रहे। आज हमने सपने में प्रेमी को देखने वाले सपने का मतलब जानने का प्रयास किया है, तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सपने में प्रेमी देखना शुभ होता है या अशुभ, यह बात तो प्रत्येक लड़की जानना चाहती है, क्योंकि सपने हमें भविष्य की अच्छी और बुरी घटनाओं के बारे में पहले से ही सचेत कर देते हैं। तो आइए जानते हैं कि इस सपने का आखिर अर्थ है क्या। उससे पहले मैं प्रेमिकाओं के हृदय की बात, जो कि आप हमेशा लेकिन आप सपने में देखती हैं अपने प्रेमी को, तो आप मान लीजिए कि आपका उनसे जन्मों जन्म का रिश्ता तो ज़रूर है। और एक बात जो मैं साइकोलॉजिकल बात करूं, तो जब आप प्रेम में होती हैं, प्यार में होती हैं, तो आप दिन रात बस एक ही इंसान के बारे में सोचती हैं। तो यह तो निश्चित है कि आपको सपने में उस इंसान का सपना अवश्य दिखेगा, नींद में उस इंसान का सपना अवश्य ही आ सकता है। इस बात के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसलिए आप अगर एक दो बार देख लेती हैं तो इसका कोई ख़ास अर्थ नहीं निकलता है। ज़रूरी यह होता है कि आपने तीन या तीन से ज़्यादा बार अगर सपने में देखा है अपने प्रेमी को, तो ज़रूर यह ज्योतिष दृष्टि से भी कुछ कहना चाहता है यह सपना। लेकिन मैं प्रेमिकाओं के लिए एक शायरी प्रस्तुत करना चाहती हूँ, जो कि वो अपने जो प्रेमी होते हैं उनके लिए सोचती होंगी हृदय से हृदय, और आप चाहती होंगी तो आप यह शेयर भी कर सकती हैं अपने प्रेमी से। तो शायरी कुछ इस प्रकार है। तेरी रूह का मेरी रूह से, तेरी रूह का मेरी रूह से निकाह हो गया है जैसे, तेरे सिवा किसी और को सोचूं तो नाजायज़ सा लगता है। तो यह शायरी मैं हर उन प्रेमिकाओं के तरफ से हर उस प्रेमी को डेडिकेट करवा रही हूँ या कर रही हूँ और बता रही हूँ कि आपको ये सपने क्यों आते हैं, क्योंकि आपका रूह का रूह रिश्ता होता है, इसलिए आपको सपने आ सकते हैं। अब आइए इस सपने का क्या संकेत है उसे जानते हैं। तो सपने में प्रेमी को देखना स्वप्न शास्त्र के अनुसार एक बेहद ही शुभ सपना माना गया है। इस सपने के अनुसार आपकी जो सभी इच्छाएं काफ़ी समय से अधूरी थी, उनके पूरा होने का अब समय आ चुका है। यह समय आपके लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध होने वाला है। इस समय में आप जो भी काम करेंगे आपको उसमें सफलता ही सफलता प्राप्त होगी। अगर आप किसी से प्रेम करती हैं तो आपका अपने प्रेमी के साथ रिश्ता और भी ज़्यादा मजबूत होगा अगर आप अपने प्रेमी से शादी करना चाहती हैं तो यह सपना इस बात का संकेत है कि कुछ हद तक आपकी उनसे शादी भी फिक्स हो सकती है। लेकिन सिर्फ सपने में प्रेमी को देखने से, ऐसा एक बार देखने से बिल्कुल भी कुछ नहीं होगा। ज़रूरी है कि आप तीन बार से अधिक तो देखे ही हो सपना। और शादी के सपने जो फिक्स होने की बात है, उसके लिए आपको यह सपना लगभग सप्ताह में पाँच बार तो आना ही चाहिए, तभी हो सकता है कि इसका कोई ज्योतिष दृष्टि से कनेक्शन हो आपकी शादी होने से। तो अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमें बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको और क्या परेशानी है, हम उसके निवारण करने के ऊपर भी वीडियो बनाएंगे और आपको पर्सनल निवारण भी कमेंट में ही बता देंगे। और हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। राधे राधे।